अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं kashmiri chai की रेसिपी, यानी कि pink tea, जो कि बहुत टेस्टी बनती है। इसके लिए हमें चाहिए एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बादियान का फूल, दस इलायची जिनका हमने मुंह खोल लिया है, half teaspoon baking soda, one fourth teaspoon salt और three tablespoon green tea लिए मैंने। यहाँ पर लिप्टन ब्रांड की लिए, आप कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं। और ठंडा पानी यूज़ करेंगे, इसके लिए हमें chilled water चाहिए एकदम, और दूध अपनी ज़रूरत के मुताबिक ले सकते हैं। इस चाय को बनाने के लिए हमें पानी बहुत ठंडा यूज़ करना है, बस उसमें बर्फ़ ना जमी हुई हो। सबसे पहले एक पैन में हम पानी डालते हैं दो कप, और एक कप में हमारा ढाई सौ एम एल है, तो तकरीबन दो कप में हमारा पाँच सौ एम एल हो गया। इस चाय को बनाना है तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग, लेकिन ये बहुत टेस्टी तैयार होती है। एक बार आप बनाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर हमारी फ्लेम मीडियम टू हाई रहने वाली है। इस पूरी चाय को हम इसी फ्लेम पर ही पकाएंगे। पानी में हमारे उबाल आने वाला है, तो अब हम इसमें तीन tablespoon green tea add करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं baking soda और नमक। उसको डालते ही हमें बहुत एहतियात से चलाते रहना है इसको, वरना हमारी चाय ऊपर आ जाएगी। इसको करछी की मदद से हम उछाल उछाल कर ही पकाएंगे जब तक ये पूरी नहीं बनेगी। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक हमारा दो कप पानी एक कप से भी कम नहीं रह जाता है। यहाँ पर हमारा दो कप पानी एक एक कप से भी आधा रह चुका है, तो अब हम इसमें दो कप पानी और ऐड करने वाले हैं, यानी कि 500 एम एल फिर से ऐड करेंगे, वही ठंडा पानी जैसा हमने स्टार्टिंग में लिया था। जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं कि मैं करछी से इस तरीके से इसको लगातार चला रही हूँ, उसी तरीके से आपको भी इसको चलाते रहना है, वरना हमारी pink tea का जो टेस्ट है वो बिगड़ जाएगा। इसी तरीके से इसमें टेस्ट बढ़ेगा। चलाते चलाते इस चाय का कलर कितना शानदार आ चुका है, पिंक कलर इसमें नज़र आने लगा है। इस पानी को भी हम जब तक ये आधा नहीं हो जाता है तब तक पकाएंगे। अब पानी हमारा रिड्यूस हो चुका है, तो अब हम इसमें तीन कप पानी और ऐड करने वाले हैं। इसको बनाना काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन जब आप इसको एक बार बना लेंगे तो आप इसको फ्रीज़ करके एक हफ़्ते तक रख सकते हैं, और जब आपका जी चाहे तब इसको निकाल कर इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। इस चाय को बनाने के लिए आपको दो चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, एक अपना कीमती वक्त और दूसरा ठंडा पानी। यहाँ पर हमारा दो कप कहवा बनकर तैयार है। इतने पानी में हमारा दो कप कहवा बना है। अब हम इसको छान कर रख लेंगे और इसको रेफ्रिजरेट करके हम एक हफ़्ते तक यूज़ कर सकते हैं। अब हम पैन में दूध गर्म करेंगे और उसमें शुगर ऐड करेंगे, जितना भी आपको मीठा पसंद हो। उसके बाद आपको जैसा कलर पसंद हो उसके अकॉर्डिंग कहवा आप इसमें डालें। यहाँ पर हम दो कप चाय बना रहे हैं, इसलिए हमने दो कप दूध यूज़ करा है। आप जितना भी चाहें उतनी बना सकते हैं। कहवा इसके अंदर डालते ही कितना अच्छा कलर नज़र आ रहा है। पिंक चाय हमारी आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर।
एक बॉयल आने तक हम इसको हाई फ्लेम पर पका लेंगे। अब हमारी चाय बिल्कुल रेडी है। इसे गार्निश करने के लिए हम लेने वाले हैं यहाँ पर पिस्ते और बादाम। और ये हमारी गर्मा गर्म पिंक टी तैयार है। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ रहा है। इस चाय का टेस्ट नॉर्मल रेगुलर टी से काफ़ी अलग है। इस रेसिपी को सबको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसको हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर रहे हैं। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। ये इस चाय की रेसिपी उन लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल है जो टीलव्स हैं। तो कैसी लगी आपको पिंक टी की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।